दोस्तों, अगर आप वेब डिजाइन करते हो या फिर ब्लॉगिंग करते हो तो आपको कभी ना कभी Illustrated images की जरूरत पड़ता ही होगा। आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसे 4 रिसोर्सेज बताने वाला हूं जहां से आप unlimited free illustrated images download कर सकते हो और उसमें थोड़ा बहुत कस्टमाइजेशन भी कर सकते हो। नमस्कार दोस्तों, मैं सुप्रियो आपको स्वागत करता हूं केयर of Web के एक नए वीडियो में। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वो 4 बेस्ट रिसोर्सेज क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों, Illustrated images के जो पहला सोर्स है वो है undraw.co। इसका होम पेज आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। यहाँ पर ब्राउज now का ऑप्शन है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास बहुत सारे सोर्स यहाँ पर Illustrated images जो है वो आपको ऐसे देखने को मिलेगा। और ऊपर में आप देख सकते हैं यहाँ पर एक कलर पैलेट है। अगर आप इस कलर पैलेट पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से अपने कलर चेंज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं जब मैं यहाँ पर कलर चेंज कर रहा हूँ तो नीचे जो ग्राफिक्स एलिमेंट है उसमें भी कलर चेंजेस हो रहा है। अगर मैं यहाँ पर ग्रीन करूंगा तो देखिए ये जो images है ये यहाँ पर ग्रीन दिख रहा है। और इस इमेज को डाउनलोड करने के लिए आपको इमेज के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन दिखाई देगा। एक है SVG जो बहुत ही हल्का फाइल होता है, या फिर आप यहाँ से PNG file download कर सकते हैं और अपने साइट में यूज कर सकते हैं। और सबसे खास बात यह है undraw.co में आपको साइन अप करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगा। मैं आपको दिखाता हूं, मैं यहाँ पर डाउनलोड PNG करता हूं तो देखिए इजीली वन क्लिक ये जो PNG file है ये यहाँ पर ये ओपन हो रहा है, ऐसे देखिए। और आप अपने जो कंटेंट है यहाँ पर सर्च आइकॉन पर अगर आप क्लिक करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ से आप अपना जो टाइप है, कैटेगरी है, उसको आप चूज कर पाएंगे। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर लिखता हूँ वेबसाइट, तो देखिए वेबसाइट के रिलेटेड जो भी यहाँ पर कंटेंट है वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो ये गया हमारा पहला सोर्स। और Illustrated images के दूसरे सोर्स है humans.com। ये सारे लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो इस साइट में आने के बाद आपको यूज विद ब्लास्ट पर क्लिक करना है, तो ये एक नया विंडो यहाँ पर ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप कंटेंट जो है वो सर्च कर सकते हैं। और फ्री में भी बहुत सारे कंटेंट है और इस कंटेंट का जो कलर है उसको आप चेंज कर सकते हैं। मैं एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ पर क्लिक किया तो देखिए ये ओपन हो गया है। ये फ्री सोर्सेज है। अगर आप इस इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस बाएं तरफ की जो पैनल है इसमें आपको कुछ ऑप्शन मिल जाएगा इस इमेज को कस्टमाइज करने के लिए। जैसे यहाँ पर जो बॉटम है ये पैंट है, पैंट का कलर अगर आप चाहें तो इसको चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं अगर ग्रीन कर दिया तो देखिए ये जो पैंट है ये ग्रीन हो गया। और इसका जो मूवमेंट है, फुट स्टेप है, वो भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। कुछ रेडीमेड फुट स्टेप दिया गया है यहाँ पर। और इसका जो हेयर कलर है और ये जो बियर्ड है इसको भी आप चेंज कर सकते हैं। तो मैं इस बियर्ड कलर जो है इसको मैं कर देता हूँ यहाँ पर ब्लैक, और इसका जो स्किन टोन है, स्किन टोन इसको मैं कर देता हूँ थोड़ा सा लाइट। तो देखिए ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। और ये सारे कॉम्बिनेशन करने के बाद अगर आप बैकग्राउंड कलर देना चाहते हैं तो यहाँ पर बैकग्राउंड में कलर डालने की जगह है, जैसे यहाँ पर ग्रीन एक कलर मैंने दे दिया। और बैकग्राउंड का जो इमेजेस है ये भी कुछ आप कस्टमाइज कर सकते हैं अपने हिसाब से। यहाँ पर कुछ रेडीमेड टेम्पलेट दिया गया है। और इसके बाद आप ये जो इमेज है इसको आप फ्री में PNG version में डाउनलोड कर सकते हैं। और वो जो PNG होगा वो स्मॉल PNG होगा, और इसका जो SVG या फिर लार्ज PNG है ये आपको प्रीमियम वर्जन में मिलेगा। लेकिन ये जो स्मॉल PNG है इसमें आपका काम बन सकता है, तो आप ये भी ट्राई करके देख सकते हैं। ये देखिए इसका आउटपुट ऐसे दिख रहा है। तो ये था हमारा दूसरा रिसोर्स। अभी हम देखेंगे हमारा तीसरा जो रिसोर्स है वो है icon8.com/illustration। इसका लिंक भी मैं नीचे दे दूंगा। इसमें भी आप बहुत सारी कैटेगरीज के Illustrated images आप यहाँ पर ढूंढ सकते हैं। जैसे यहाँ पर कैटेगरी दिया गया है, तो मैं अगर एक कैटेगरी में यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो वेब एलिमेंट जो है यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर ये ओपन हो गया है। और यहाँ पर कुछ पॉपुलर टैग दिया गया है, आप यहाँ से अपने हिसाब से सर्च भी कर सकते हैं। तो मैं अगर इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर हमें दो ऑप्शन मिलेगा। एक जो है वो है इसका कस्टमाइज करने का ऑप्शन। यहाँ पर देखिए एडिट विद वेक्टर क्रिएटर है, अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये वेक्टर एडिटर ओपन हो जाएगा, वो मैं दिखाता हूँ। लेकिन अगर आप चाह रहे हैं कि ये जो इमेज है इसी कलर में और इसी फॉर्म में आपको इसको डाउनलोड करना चाह रहे हैं तो आप इजीली इसको यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ से आप ये जो फ्री ट्रायल में लो रेजोल्यूशन जो PNG है वो आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप क्लिक कर दिया तो ये जो लो रेजोल्यूशन images है वो डाउनलोड हो गया। लेकिन अगर आप इसको पर्सनल blog में यूज कर रहे हैं तो आपको ये जो उनका लिंक है ये देना पड़ेगा, ये वो बता रहे हैं। तो अगर आप blog में यूज कर रहे हैं तो लिंक डाल दीजिए इसका। और इसका क्वालिटी कैसे है मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये लो रेजोल्यूशन कह रहा है, लेकिन इसका जो रेजोल्यूशन है ये बहुत ही अच्छा है। मैं आपको यहाँ पर फाइल इंफॉर्मेशन दिखाता हूँ। तो देखिए 1621 × 912 का डायमेंशन है और 63 KB का साइज है, मतलब ये क्वालिटी जो है ये बहुत ही अच्छा है। तो अभी हम देखेंगे इसको कैसे कस्टमाइज कर सकते हैं। तो एडिट विद वेक्टर क्रिएटर पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक वेक्टर एडिटर ओपन हो जाएगा। अभी अगर मैं इस इमेज के ऊपर क्लिक करता हूं तो देखिए यहाँ पर राइट साइड में कुछ ऑप्शन आपको मिल जाएगा, जहां से आप इस इमेज को क्रॉप कर सकते हैं, इसका कलर चेंज कर सकते हैं, इसका जो पोजीशन है वो आप शिफ्ट कर सकते हैं, या फिर चाहे तो इस इमेज को आप डिलीट भी कर सकते हैं। और इसका जो कलर है आप इस कलर को आप चेंज कर सकते हैं। जैसे अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर इसका जो कलर पैलेट ओपन करता हूँ और इसको मैं अगर ग्रीन कर देता हूँ तो देखिए पर्टिकुलर ये जो आइटम है ये यहाँ पर चेंज हो गया। वैसे ही इसका जो बॉडी कलर है अगर आप चाहे तो उसको भी आप चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैं इसको अगर रेड कर देता हूँ तो देखिए बॉडी कलर यहाँ पर चेंज हो रहा है। तो यहाँ पर करने को आपको बहुत कुछ है। आप चाहे तो ये जो कैरेक्टर है इसको आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे रेडीमेड कैरेक्टर है, वो भी आप इस इमेज में डाल सकते हैं। और उसके बाद आपका जो ये एडिटेड illustration है ये आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। फ्री में आप जो ट्रांसपेरेंट PNG है 800 × 450 पिक्सल का वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पर ये डाउनलोड हो गया। और इसका अगर आप रेजोल्यूशन देखेंगे तो देखिए ये भी बहुत ही अच्छा है और वेबसाइट में यूज़ करने के लिए तो ये काफ़ी अच्छा है। और इसका मैं इंफॉर्मेशन आपको दिखाता हूँ। देखिए 97 किलोबाइट का है और ये है इसका डायमेंशन। तो अभी हम देखेंगे हमारा लास्ट जो सोर्स है और वो है manypixels.co। Link मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर सर्च का ऑप्शन है, कैटेगरीज है, टाइप्स है। यहाँ पर भी आपका ये जो बेसिक कलर है इसको चेंज करने की ऑप्शन मिल जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर ये कलर पैलेट है, यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ ब्लू। तो देखिए ये जो illustration है इसका बेसिक कलर यहाँ पर चेंज हो रहा है। और इसको डाउनलोड करने के लिए आपको सिर्फ इसके ऊपर क्लिक करना है और आप यहाँ पर सेम जैसे हमारा ये undraw.co था उसी तरह का आप यहाँ पर SVG और PNG file download कर सकते हैं। मैं PNG file download करके दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर ये PNG open हो रहा है और इसका जो रेजोल्यूशन है वो है 500 × 500 पिक्सल का और 31 KB का साइज है। तो ये भी वेबसाइट में यूज़ करने के लिए ठीक ठाक ही है और इसमें बहुत सारी कैटेगरीज आपको यहाँ पर मिल जाएगा। आप अगर यहाँ पर वेबसाइट यहाँ पर टाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा और बहुत ही अट्रैक्टिव ऑप्शन है। अगर आप यहाँ पर इनके लाइसेंस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर क्लियरली बताया गया है all images, assets and vectors published by ManyPixel can be use for free, you can use them non commercial and commercial purpose. मतलब आप किसी भी पर्पस में आप इसको यूज कर सकते हैं फ्री में, तो इसमें भी कॉपीराइट नहीं आएगा। इनका जो लाइसेंस है उनमें क्लियरली बताया गया है कि आप ये जो images है वो आप फ्रीली इसको डाउनलोड कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। मतलब आप अपने हिसाब से जैसे चाहे वैसे आप इसको यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेरे हिसाब से कुछ बेस्ट Illustrated images के रिसोर्सेस। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे दोस्तों तो इसको लाइक कीजिए। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन भी दबाइए ताकि इस तरह की वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद दोस्तों।